Hello friends, welcome to the Knowledge Seekers guys. तो इस वीडियो में गाइस मैं बात करने वाला हूँ government institute of forensic science Nagpur इस कॉलेज के बारे में। इस वीडियो में गाइस मैं आपको बताऊंगा कि इस कॉलेज में कौन से कोर्सेज अवेलेबल है, उन कोर्सेज के लिए गाइस क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, इस कॉलेज का फीस स्ट्रक्चर कैसा है, अगर आपको इस कॉलेज में एडमिशन लेना है तो एडमिशन प्रोसेस कैसी रहती है, कहाँ पर हमें रजिस्ट्रेशन करना पड़ता है और सबसे इंपॉर्टेंट गाइस गवर्नमेंट कॉलेज है तो इस कॉलेज का जो कट ऑफ है वो कितना जाता है, ये भी मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो गाइस वीडियो को पूरा एंड तक देखते रहिए ताकि ये इंपॉर्टेंट चीज़ें आपको पता चल जाए और ऐसी वीडियोस देखने के लिए गाइस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दीजिए। Government institute of forensic science Nagpur guys एक गवर्नमेंट कॉलेज है और ये कॉलेज एफिलिएट है गाइस राष्ट्रीय संत तुकड़ोजी महाराज Nagpur यूनिवर्सिटी के साथ। तो सबसे पहले हम देखते हैं गाइस कि इस कॉलेज में हमें कौन से कौन से जो कोर्सेज है वो अवेलेबल हो जाते हैं और उनका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है। तो सबसे पहले हम देखते हैं गाइस अंडर ग्रेजुएशन कोर्सेज। तो यूजी कोर्सेज में यहाँ पे आपको बीएससी Forensic Science देखने को मिल जाएगा। इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया और नंबर ऑफ सीट्स कितनी अवेलेबल है वो मैं आपको बता देता हूँ। तो इस कॉलेज का इंटेक कैपेसिटी है गाइज बीएससी Forensic Science का 50 स्टूडेंट्स का, जिसमें गाइज रिजर्वेशन रहेगी category wise plus general category के लिए। और फिर गाइज यहाँ पे जो मीडियम रहेगा वो इंग्लिश मीडियम रहेगा और जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है गाइज वो आपको टेन प्लस टू रहना चाहिए। जनरल कैटेगरी ओपन कैटेगरी है तो आपको फोर्टी फाइव परसेंट या अबो रहना चाहिए और कैटेगरी से अगर आप बिलोंग करते हो तो फोर्टी परसेंट या उसके अबो रहना चाहिए। नेक्स्ट है गाइज यहाँ पे हम देखते हैं अब पीजी कोर्सेज़ के लिए। तो पीजी कोर्सेज़ के लिए गाइज यहाँ पे एमएससी Forensic Science अवेलेबल है। इसका जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है गाइज वो थोड़ा अलग है, तो ध्यान से सुनना। तो यहाँ पे आप देख सकते हो गाइज इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया एमएससी के लिए गाइज यहाँ पे कुल मिला के बस ट्वेंटी सीट्स ही अवेलेबल है, तो काफ़ी कम सीट्स है एमएससी के लिए। उसमें से भी गाइज जो 18 सीट्स है वो रिजर्व्ड है उनके लिए जिन्होंने बीएससी Forensic Science की जो डिग्री है वो आरटीएमएनयू से कंप्लीट की है। मतलब जिन्होंने Nagpur यूनिवर्सिटी से बीएससी Forensic Science की डिग्री कंप्लीट की है उनके लिए 18 सीट्स पहले से ही रिजर्व्ड है। बची हुई दो सीट्स गाइज उनका जो क्राइटेरिया है वो अलग है। उसमें से one seat shall be reserved for the candidates holding BSc Forensic Science degree from University of Maharashtra state other than RTMNU। तो Nagpur यूनिवर्सिटी को छोड़ के अदर देन महाराष्ट्र के कोई भी यूनिवर्सिटी से अगर आपने बीएससी Forensic Science की डिग्री कंप्लीट की है तो उनके लिए एक सीट रिजर्व्ड है। और फिर जो एक सीट रिजर्व्ड है गाइस उन स्टूडेंट्स के लिए जिन्होंने बीएससी Forensic Science की जो डिग्री है वो अदर देन महाराष्ट्र यूनिवर्सिटी से कंप्लीट की है, ठीक है। तो उनके लिए ये जो सीट्स है गाइस वो रिजर्व की गई है। तो बट 18 जो सीट्स है गाइस वो बीएससी Forensic Science की डिग्री जिन्होंने आरटीएमएनयू से कंप्लीट की है उनके लिए पहले से ही रिजर्व्ड है। फिर यहाँ पे अगर सेकंड क्राइटेरिया में से जो सीट है वो वैकेंट रहती है तो वो फिर फर्स्ट क्राइटेरिया में चली जाएगी। ऐसे सब कुछ भी यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है, ठीक है। इसके अलावा गाइज और भी यहाँ पे कोर्सेज अवेलेबल है जिसमें आपको डिप्लोमा कोर्सेज मिल जाते हैं। तो यहाँ पे गाइज आपको पोस्ट ग्रेजुएट In post graduate diploma in digital and cyber forensic and related law इसका डिप्लोमा मिल जाता है और post graduate diploma in forensic science and related law तो इसके भी बारे में आपको ये जो डिप्लोमा है वो आपको यहाँ पे मिल जाता है। इसके भी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है तो ये आप वेबसाइट पे आके देख सकते हो। अब हम देखते हैं इस कॉलेज का फ़ीस स्ट्रक्चर फ़ीस स्ट्रक्चर कैसा है वो हम देख लेते हैं। तो फ़ीस स्ट्रक्चर गाइस काफ़ी कम है, गवर्नमेंट कॉलेज है तो काफ़ी कम फीस आपको यहाँ पे पे करना पड़ेगा। जनरल कैटेगरी के लिए आप देख सकते हो गाइस ओवरऑल जो फीस स्ट्रक्चर है वो कुछ ऐसा है। बीएससी के लिए गाइस जो फीस स्ट्रक्चर है वो आप यहाँ पे देख सकते हो four thousand one hundred seventy rupees और जो कैटेगरी से बिलोंग करते हैं उनके लिए guys one thousand three hundred eighty rupees, ठीक है। और जो पोस्ट ग्रेजुएशन कोर्सेज है गाइस एमएससी उनके लिए जनरल कैटेगरी का फ़ीस स्ट्रक्चर है गाइस फोर थाउजेंड नाइन्टी रुपीज़ और कैटेगरी के वाले स्टूडेंट्स के लिए गाइस one thousand three hundred forty rupees, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पे कुछ इंस्ट्रक्शन भी लिखे हुए हैं तो ये आप पढ़ सकते हो, डीडी के थ्रू आपको जो पेमेंट वगैरह गाइस वो करना है, ठीक है। तो गवर्नमेंट कॉलेज है तो फीस का तो आपको कोई टेंशन यहाँ पे नहीं रहेगा। अब गाइज़ मैं आपको बताता हूँ कि अगर आपको यहाँ पे एडमिशन लेना है तो एडमिशन प्रोसेस कैसी है, ठीक है। तो अभी गाइज़ अब मैं जब वीडियो बना रहा हूँ तो जो एडमिशन प्रोसेस है गाइज़ वो शुरू है। तो अगर आपको यहाँ पे बीएससी के लिए एडमिशन लेना है तो सबसे पहले तो आपको जो Nagpur यूनिवर्सिटी का पोर्टल है वहाँ पे अपना जो रजिस्ट्रेशन है गाइज़ वो करना पड़ता है, एप्लीकेशन फॉर्म भरना पड़ता है। और उसके बाद गाइज़ एप्लीकेशन फॉर्म भरने के बाद आपको आरटीएम के पोर्टल से एक एआरएन नंबर मिलता है, एडमिशन रजिस्ट्रेशन नंबर। वो नंबर लेके गाइज़ आपको इस कॉलेज की वेबसाइट पे आना है और ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कॉलेज लेवल का जो फॉर्म है गाइज़ वो भरना है, जिसमें आपने आपको जो एआरएन नंबर मिलता है गाइज़ आरटीएमनी के पोर्टल पे वो आपको यहाँ पे फिल करना पड़ता है, ठीक है। और फिर कॉलेज लेवल का पूरा जो डिटेल फॉर्म है गाइज़ वो भरना पड़ता है। तो और यहाँ पे आपको सारी जो नोटिस और पूरी जो इंपॉर्टेंट डेट्स है वो देखने को मिल जाती है, ठीक है। तो ये चेंज होता रहता है, जैसे नया नया सेशन शुरू होता है वैसे वैसे आपके आपको नई नई जो डेट्स है वो देखने को मिल जाएगी, ठीक है। अब गाइस बात करते हैं सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ के बारे में जो है गाइस इस कॉलेज के कट ऑफ्स। अब देखिए गाइस इस कॉलेज में जो नंबर ऑफ सीट्स है वो काफ़ी कम है, तो इस कॉलेज का जो कट ऑफ है गाइस वो भी काफ़ी बढ़िया है और काफ़ी हाई जाता है। जितना बढ़िया रिजल्ट लगेगा गाइस उतना ही ज़्यादा इस कॉलेज का जो कट ऑफ है वो जाता है। तो अगर हम पिछले साल के कट ऑफ देखते हैं तो आप देख सकते हो गाइस यहाँ पे स्टूडेंट का नेम आपको देखने को मिल जाएगा, यहाँ पे आपको कैटेगरी देखने को मिल जाएगी, टेंथ के परसेंटाइल, ट्वेल्थ के परसेंटाइल और यहाँ पे आपको फिर मार्क्स देखने को मिल जाते हैं, ठीक है। तो कट ऑफ गाइज 98.46 ट्वेल्थ का है, ठीक है, तो काफ़ी ज़्यादा जाता है गाइज यहाँ पे कट ऑफ। फिर आप देख सकते हो ओबीसी का 96.46, ओबीसी 94, मतलब 90 के अबव गाइज ईजिली यहाँ पे जो कट ऑफ है वो चला जाता है, क्योंकि नंबर ऑफ सीट जो है गाइज वो काफ़ी कम है। और अगर रिजल्ट बढ़िया लगता है ट्वेल्थ का तो जो कट ऑफ है वो और भी ज़्यादा जाने के जो चांसेस है वो रहते हैं, ठीक है। तो कट ऑफ आप देख सकते हो। अगर आपको first, second round, third round, third, fourth round इसके कट ऑफ देखना है तो आप इस कॉलेज के वेबसाइट पे जा सकते हो, होम पे चले जाना, ठीक है।
होम पे जैसे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको रिसेंट न्यूज़ का मिल जाता है, यहाँ पे सी मोर कर देना। फिर यहाँ पे आप सेकंड या थर्ड पेज पे चले जाना गाइस, ठीक है। सेकंड या थर्ड पेज पे अगर आप चले जाओगे तो यहाँ पे फिर आपको थर्ड राउंड फोर्थ राउंड के जो कट ऑफ्स है वो भी देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। तो ऐसे कुछ आप यहाँ के जो कट ऑफ्स है वो चेक कर पाओगे। और अगर आपको पीजी के कट ऑफ चेक करना है तो वो भी आप इजीली यहाँ से चेक कर पाओगे। उसके लिए भी गाइस आपको होम पे जाना है। फिर यहाँ पे जैसे मैंने आपको बोला सी मोर, यहाँ पे थर्ड या फोर्थ पेज पे आपको जो पोस्ट डिप्लोमा की कट ऑफ है गाइस वो भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। तो कुछ ऐसा कॉलेज है गाइस, काफ़ी बढ़िया कॉलेज माना जाता है फॉरेंसिक साइंस। और यहाँ पे मतलब जो फॉरेंसिक साइंस के लिए जो भी मतलब ग्रेजुएट होती है तो उनकी जो डिमांड है गाइस वो भी काफ़ी ज़्यादा रहती है। अगर आपको कोई भी क्वेरी है तो आप यहाँ से कॉन्टैक्ट भी कर सकते हो। यहाँ पे अदर एक्टिविटीज़ के भी सारी जो इन्फॉर्मेशन है गाइस वो दी है, ठीक है। अगर आपको यहाँ पे एडमिशन लेना है, प्रोसेस कैसा है उसका वीडियो देखना है तो गाइस मैंने पहले से उसके जो वीडियोज़ है वो अपलोड करके रख दिए है, तो उसकी जो लिंक है गाइस वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। कैसे स्टेप बाय स्टेप फॉर्म भरते हैं गाइस वो आपको सारी चीज़ें पता चल जाएगी उस वीडियो के थ्रू, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना गाइस, होप्स आपको सारी जो चीज़ें गाइस वो समझ में आ गई होगी। अगर आपको कोई भी डाउट या फिर कोई भी क्वेरी होती है तो आप कमेंट सेक्शन में मेंशन कर सकते हो। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो गाइस वीडियो को लाइक कर सकते हो, और अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा दीजिएगा गाइस, ताकि जब भी मैं वीडियो डालूँ तो आपको नोटिफिकेशन के थ्रू अपडेट्स मिलते रहे।